नमस्कार दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत, अभिनंदन आप सभी का यूट्यूब चैनल अमेठी ब्लॉग में। आप देख रहे हैं इस समय यूट्यूब चैनल अमेठी ब्लॉग और मैं हूं अंकुर तिवारी। दोस्तों, कान के छल्ले पर मचा हल्ला आज का न्यूज़ है। पशुओं में ईयर टैगिंग के नाम पर कानों में लगाया जा रहा मुफ्त छल्ला किसानों की मुसीबत बन गया है। छल्ले की क्वालिटी को लेकर काफ़ी हो हल्ला मचा है। कई ज़िलों में पशुओं के कान पकने से लेकर कटने तक की शिकायतें मिल रही हैं। इलाज में किसानों का पैसा भी खर्च हो रहा है। डर यह भी है कि पशुओं की सुरक्षा के बहाने लगाए जा रहे छल्ले कहीं कोरोना संक्रमण की वजह की वजह न बन जाएं, क्योंकि छल्ले लगा रही टीमें गांव-गांव व घर-घर घूम रही हैं। उन्हें ना मास्क और ना ही सैनिटाइजर उपलब्ध कराए गए हैं, ना ही थर्मल स्कैनिंग को उपकरण। कोविड नाइन्टीन किट का तो सवाल ही नहीं है। पशु के कान में छल्ला लगाना है तो दो गज की दूरी कैसे जो है रह सकती है। दो गज की दूरी भी बनाना बहुत ही मुश्किल है और एक हिसाब से समझ लीजिए कि नामुमकिन ही है। बहरहाल जो भी है सो ठीक ही है, उसको किसी का फिक्र नहीं है। साहब लोगों को तो नंबर बढ़वाने हैं, वो बढ़वा रहे हैं, तुगलकी तुगलकी फरमान जारी करने में क्या जाता है। बिल्कुल सही बात जो है पेपर वालों ने छापा, मीडिया वालों ने, कि कान के छल्ले में मचा हल्ला। आप लोग भी देख रहे हैं कि लगातार जो भी छल्ले लग रहे हैं, आपने देखा होगा, इन्हों इन्होंने लिखा है अवनीश त्यागी जी, इनकी ये रिपोर्ट है और इन्होंने बहुत ही सही बात लिखी। मैं इनकी बात को हंड्रेड परसेंट जो है समर्थन देता हूँ। तो इन्होंने लिखा, जितना भी बातें कही सब लिखा, सही लिखा, एकदम बिल्कुल लिखा। और वैक्सीनेटर और सहायकों के साथ आप लोग भी अगर वैक्सीनेटर और सहायक हैं तो आपके साथ भी ये समस्या जो है हो रही होगी, ये मैं नाइन्टी परसेंट कह सकता हूँ। तो दोस्तों, इस तरीके से जो है नंबर बढ़वाए जा रहे हैं। अब ये बातें जो है सोशल मीडिया पर भी जो चल रही हैं और बहुत सारे लोगों ने अब जो है इस पर कहीं ना कहीं कवायद शुरू कर दी है। अभी तक इस पर कोई नहीं बोलता था, लेकिन अब जो है पानी सर से ऊपर जा रहा है। इस वजह से बहुत सारे लोगों को जो है इस पर मुद्दे बनाने पड़ रहे हैं, मुद्दे बन रहे हैं। बहुत सारे लोग देख, आप लोग भी देख रहे हैं कि आ रहे हैं। मैं लगातार ऐसे लोगों को और ऐसे न्यूज़ों को अपने चैनल से दिखाता रहता हूं जो वैक्सीनेटर एवं सहायकों के फ़ायदे के लिए हूं या फिर उनको किसी भी प्रकार की जानकारियां मिलती हों। तो दोस्तों, अगर आप भी एक वैक्सीनेटर और सहायक हैं या फिर कोरोना महामारी में किसी भी प्रकार का कार्य कर रहे हैं तो आप अपने को सुरक्षित रखने के लिए मास्क वगैरह का प्रयोग आप खुद से ही कर लें। अगर नहीं मिल रहा है तो, क्योंकि जान है तो जहान है। तो आप लोग इस चीज़ का ध्यान रखिए और अब देखेंगे कि आगे क्या होता है, क्या नहीं होता है। जो भी जानकारियाँ होती रहेंगी, चाहे वो सैलरी को लेकर हो या किसी भी प्रकार की कोई जानकारी अगर आती है तो हम आप लोगों के साथ लगातार जो है जुड़े हुए हैं और लगातार हम आप लोगों को जानकारियाँ प्रोवाइड करवाते रहते हैं। तो आप बने रहिए हमारे यूट्यूब चैनल अमेठी ब्लॉग से। दोस्तों, अगर वीडियो हमारा पसंद आता हो तो वीडियो को लाइक कर लीजिएगा और अपने दोस्तों के साथ शेयर करके ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों को इस ग्रुप से, अमेठी ब्लॉग यूट्यूब चैनल से जोड़ लीजिए। और <clears throat> फिर मिलते हैं आप लोगों से अगले वीडियो में। लेकिन इतना ज़रूर कर लीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम, भारत माता की जय।